हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे PAK vs SA dream11 prediction, यानी Pakistan South Africa grand league prediction देखने वाले हैं। Small league number based video, statistical based video, यदि आपने नहीं देखी तो पहले वो वीडियो देखें, आपको काफी हेल्प होगी। क्विंटन डिकॉक चलेंगे कि नहीं, ऐसे सब सवालों के आपको जवाब उस पर मिल जाएंगे। यहां हम करेंगे ग्रैंड लीग प्रेडिक्शन, जिसमें हम बोल्ड भी जाएंगे, रिस्क भी लेंगे। तो ध्यान देना है, वीडियो फुल देखनी है, यकीनन तौर पर बढ़िया करोगे। और लास्ट मैच में आपने अगर ध्यान दिया साउथ अफ्रीका के, तो बहुत close close grand leagues miss हुई हैं, बहुत तगड़ी तगड़ी रैंक्स आई हैं। मेरी खुद की सात रैंक आई है। एक टाइम पे मेगा जीएल में टॉप हंड्रेड पे इकट्ठे आधी फोरकास्ट फैमिली बैठी थी। तो ये चीज का फायदा उठाओ और बढ़िया करो। मैं ये नहीं कह रहा आप ग्रैंड लीग्स जीत जाओगे, लेकिन अगर आप अच्छा करते हो, आप लॉजिकली सोचते हो, आपकी भी रैंक्स ऐसी आ सकती है, क्योंकि काफी लोगों को लगता है ये पॉसिबल नहीं है। देखो, हर मैच में ये नहीं होगा, टाइम लगेगा, लेकिन आपको सोच वैसी चाहिए तो आप रेगुलरली वीडियोस फॉलो करो, आप भी ऐसी रैंक्स ला पाओगे। अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किए, टेलीग्राम लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, टॉप के कमेंट में आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा टेलीग्राम लिंक, डिस्क्रिप्शन में भी। यहाँ पे आपको ग्राउंड डायमेंशन के साथ सारी अपडेट देता हूँ टॉस टाइम पे, ताकि आप बेस्ट कर सको। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि आप और मैं दोनों के लिए बेस्ट हो। अब हम बढ़ रहे हैं आगे पाकिस्तान की लाइनअप की तरफ। दोस्तों मेरे हिसाब से टीम में मोहम्मद नवाज अगर फिट हैं तो वापसी जरूर होगी। अब किसकी जगह आते हैं, उसामा मीर या शदाब, वो देखना होगा। तो ग्रैंड लीग्स में जहां मैंने इन दोनों स्पिनर को रखा है, अगर ये नहीं खेलते वहां आपको नवाज लेना है। मैंने बैकअप फीचर का यूज करके वो आपको दिखाया भी है, तो ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। साउथ अफ्रीका की भी टीम में मे बी बवूमा आ सकते हैं रीजा की जगह, और अगर फिट होते हैं तो लुंगी की जगह यहाँ पे पिछले मैच में आए थे लिजार्ड, अगर फिर से लुंगी फिट है तो वापस आ जाएंगे। शमजी भी टीम में आ सकते हैं और कोई चेंजेस ज्यादा नहीं होने चाहिए। अब जो आज के बेस्ट सीवीसी है, मेरे हिसाब से बाबर आजम हो सकते हैं बेस्ट सीवीसी, मोहम्मद रिजवान हो सकते हैं, शाहीन शाह अफरीदी फ्रॉम पाकिस्तान। अगर साउथ अफ्रीका से देखोगे Quinton de Kock, Kagiso Rabada and mister Aiden Markram, ये बेस्ट सीवीसी हो सकते हैं आज के ग्रैंड लीग में। डिफरेंशियल्स में पहला नाम मोहम्मद नवाज तो मैं जरूर रखूंगा, क्योंकि भाई मोहम्मद नवाज एक ऐसे प्लेयर है जो इस मैच पे बढ़िया कर सकते हैं। अगर आते हैं, इनकी कमबैक होती है तो ध्यान देना स्मॉल लीग के भी अच्छे प्लेयर बन सकते हैं। रीजन बहुत सिंपल है, आपका हक है पूछना। इस ग्राउंड पे लेफ्ट आर्म स्पिनर्स का रिकॉर्ड बढ़िया है, ठीक है, जडेजा से ही याद कर लो जो ऑस्ट्रेलिया के सामने तीन विकेट निकाले थे। इफ्तिकार हार्ड हिटर भी हैं, पेस खेलना पसंद है और साउथ अफ्रीका पेस ज्यादा रखती है, प्लस बढ़िया क्वालिटी स्पिन भी कर लेते हैं, ज्यादा काम बल्ले से है बट स्पिन भी डाल सकते हैं। हसन अली मीडियम फास्ट, इमामुल हक नौ में से पांच मैचेस में अच्छा खेले साउथ अफ्रीका के सामने, चार हाफ सेंचुरी एक शतक है। Keshav Maharaj again left arm spin, Nawaz वाला रीजन, उसामा मीर लेग स्पिनर, अभी तक पिछले मैच में फ्लॉप हुए, बट अगर उसामा मीर खेलते हैं could be a potential game changer. अब यहां आप क्या देख रहे हो, आप यहां पे देख रहे हो बहुत सिंपल सी चीज, अगर साउथ अफ्रीका बैट फर्स्ट करता है हमारी कैसी ग्रैंड लीग टीम होने वाली है।
पहली टीम देखो, हर कोई इस हिसाब से टीम कर रहा है, मैंने भी एक रखी है, बट क्या मैं रिस्क लूंगा? मैं रिस्क भी लूंगा। पहले safer, South Africa continuous form पहले आ रही है, लगातार सात बार तीन सौ लगा चुकी है फर्स्ट इनिंग्स में जब जब बल्लेबाजी करी है। कुछ वैसा ही अगर होता है, क्विंटन डिकॉक मेरे वीसी हैं, मार्करम मेरे कैप्टन हैं, मैंने रीजा हेंड्रिक्स को भी रखा है जो ओपनर हैं, मैंने क्लासेन को भी रखा है जो फिनिशिंग कर रहे हैं, यानसेन को भी रखा है। इसमें मेरे पास एक प्लेयर नहीं है राजी, आप राजी को डाल सकते हो रीजा की जगह। अगर रीजा हेंड्रिक्स नहीं खेल रहे, मेरे बैकअप में बवूमा और राजी वैंडर ड्यूसन है, ऑटोमेटिक टीम में आ जाएंगे, आप ये ध्यान रखना चेंज का। बाकी बॉलिंग में क्योंकि पाकिस्तान बॉल फर्स्ट है, मैंने शाहीन और हैरिस को रखा है जो उनके दिग्गज गेंदबाज हैं। स्पिनर मैंने नहीं रखे, which is big risk. Reason, यहाँ पाकिस्तान के स्पिनर रखोगे तो बेटर होगा। पहली इनिंग्स में थोड़ा सा ड्राई विकेट हुआ तो स्पिन होगी चेन्नई के मैदान पे। अब दिक्कत ये है कि मैं भी गया हूँ साउथ अफ्रीका फेवरेट के लिए फर्स्ट इनिंग्स में, इसीलिए मैंने नहीं रखा। तो ये मेरा एक टीम है जो इस मैच में काफ़ी लोग कर सकते हैं, सेफर कॉम्बिनेशन है, बट मैं रिस्क भी लेने वाला हूँ। इनफैक्ट मुझे लगता है रिस्क वर्क कर सकती है, हाई चांस है। तो आइए वैसा कॉम्पोजिशन देखते हैं। टोटल रिस्की बट मजेदार। Captaincy Shadab, vice captaincy Usama Mir. South Africa bat है, मतलब पाकिस्तान बॉल कर रहा है, स्पिनर्स को एडवांटेज हो सकता है। इनके स्पिनर्स बिल्कुल ही नहीं चले टूर्नामेंट में, ना एशिया कप में चले थे, बट फिर भी सीवीसी किया, रिस्क ली। Captaincy Shadab, vice captaincy Usama Mir. अगर दोनों में से कोई भी बाहर होता है, मोहम्मद नवाज टीम में आते हैं, ऑटोमेटिक मेरी टीम में नवाज आ जाएंगे, इसीलिए मैंने यहाँ पे रखा है। ठीक है, शाहीन अफरीदी को भी रखा है, हैरिस रॉफ को भी रखा है, मैक्सिमम बॉलिंग ऑप्शन कवर किए हैं। देन मैंने बाबर आजम को रखा है, इमामुल हक को बल्लेबाजी में रखा है, रिजवान को रखा है। डीकॉक, मार्करम, यानसेन, कोएट्जी, ये मेरे पास साउथ अफ्रीका के प्लेयर है। चेंज ऑफ फेट इस टीम का इसलिए नाम है क्योंकि जिन प्लेयर्स की किस्मत पाकिस्तान की अभी नहीं चली, अगर वो चेंज होती है तो ग्रैंड लीग में आपकी भी काफी रैंक बढ़िया आ सकती है। Now big player step up, again मैं साउथ अफ्रीका के सामने विकटें अगर देख रहा हूं पाकिस्तान से, मैंने कैप्टनसी दे दी शाहीन को, कैप्टन कर दिया। पहला ओवर करेंगे, मैंने डीकॉक को ही टीम में नहीं रखा, ना मैंने इसमें रखा रीजा हेंड्रिक्स या बवूमा जो भी ओपनिंग पे है। राजी वैंडर ड्यूसन वन डाउन रखे, मार्करम रखे, फिनिशर्स भी नहीं रखे मैंने, क्लासन मिलर भी नहीं, यानसेन रखा है, क्योंकि मेरे पास तीन अच्छे बॉलर हैं जिसमें कैप्टनसी शाहीन को दी है। Shaheen would be a potential good captaincy option अगर डिकॉक को छोड़ रहे हो स्पेशली उस केस में। तो फुल रिस्क के साथ पाकिस्तान के बिग प्लेयर्स वीसी की है बाबर, कैप्टनसी यहाँ की शाहीन को, जो बड़े खिलाड़ी हैं। बड़ी रिस्क है, मैं अगेन बता चुका हूँ ये सेफर है, बट ग्रैंड लीग में बड़ी रिस्क मैंने कॉम्पोजिशन बनाए हैं, specially South Africa bat first case में। लेकिन पहले तो भैया आप आओ Exchange22 में, लास्ट मैच वन लाख की इन्वेस्टमेंट भाई, टू लाख की विनिंग है, नेट प्रॉफिट देख लो भाई तगड़ा। यहां दो लाख लगा के थ्री लाख सेवेंटी सेवन कमाए, एक लाख साठ हजार नेट प्रॉफिट, मल्टी बैगर में भी प्रॉफिट। Exchange22 नहीं किया यार डाउनलोड, कहाँ हो यार, फैंटेसी में होके आपको Exchange22 के बारे में नहीं पता। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। इसकी अच्छी बात क्या है, आप केवाईसी करोगे तो आपको पचास रुपए रियल कैश मिलेगा, पचास रुपए डाउनलोड करने पे रियल कैश है, बोनस तो हर कोई आप देता है, फोन ईमेल वेरीफाई करने पे ये भी देंगे। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, रेफर कोड है फोरकास्ट, टॉप पे आपको दिख रहा है, फिफ्टी रियल कैश मिलेगा केवाईसी पे, डाउनलोड कर लो, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, टॉप कमेंट में। बाय करो वो प्लेयर जो लगता है बढ़िया करेगा, सेल करो जो लगता है खराब करेगा। नाउ अगर साउथ अफ्रीका बॉल फर्स्ट है उस केस में कैसी टीम होगी, साउथ अफ्रीका फेवर भी बनाएंगे, है ना। पहले तो मैं रिवर्स कैप्टन गया हूं, ठीक है। इमाम के नौ मैच में आप देखोगे चार हाफ सेंचुरी हैं versus South Africa, versus South Africa, एक इनका शतक है, चार मैच पे फ्लॉप हुए हैं, लेकिन मैंने फिर भी इनको क्या किया, कैप्टनसी दी। अब पांच मैच में चले हैं, कैप्टनसी देके देखते हैं। अब इमाम रन मारे भाई जबरदस्त, कोई दिक्कत नहीं है। यानसेन कर दे शफीक को आउट, उसके बाद बाबर रिजवान रन लगाने दिक्कत नहीं है, लेकिन डेथ में कोएट्जी बॉलिंग करने आते हैं। इनको रखा है, मुझे इनसे चाहिए तीन से चार विकेट, अगर दो भी ले लें तीन भी ले लें तो भी चलेगा। ये दोनों रिवर्स कैप्टन है, जिस इनिंग्स में इमामुल हक रन लगा रहे हैं, एंड में आके आउट कर रहे हैं गेरल्ड कोएट्जी, इसीलिए इनको रखा है। और ये बंदा सिक्स डाउन हिट भी लगाता है। ओवरऑल बैलेंस टीम है, बट ये टीम मेरी थी रिवर्स कैप्टन। अब ये टीम पे आते हैं, रिलायबल डुओ, पाकिस्तान के रिलायबल डुओ हैं सबसे ज्यादा रिजवान और बाबर, लेकिन पहले मुझे यानसेन पहले स्टार्टिंग में ओवर करते दिखते हैं फर्स्ट ओवर, लिजार्ड अभी सेकंड ओवर कर रहे हैं, इफ नॉट लिजार्ड तो आप एंगीडी को भी रखना, क्योंकि एंगीडी फिर आपके यहाँ पे आ जाएंगे। बट ध्यान रखना वो दो विकेटों के बाद इमाम और अगर शफीक भी आउट होते हैं, मुझे चाहिए इन दोनों से अच्छे खासे रन्स। उस हिसाब से पाकिस्तान के रिलायबल प्लेयर्स को रखा है। अगर पाकिस्तान यहाँ पे आप देख रहे हो पहले बल्लेबाजी कर रहा है, इन दोनों से बड़े रन हो जाए, उसके बाद शदाब फिनिशिंग कर सकते हैं। वैसे इफ्तिकार ज़्यादा बड़े फिनिशर हैं, बट ये बॉलिंग ज़्यादा करते हैं शदाब। अगर शदाब नहीं खेलेंगे तो नवाज ऑटोमेटिक टीम में आ जाएंगे। इस केस में आप इफ्तिकार को भी एंट्री दे सकते हो टीम में, किसी की जगह आपको देनी है तो। लेकिन क्योंकि साउथ अफ्रीका बॉल फर्स्ट है, मैंने लिजार्ड और रबाडा को जरूर रखा है टीम में। इसमें दोस्तों मैं कंफर्टेबल चेस के लिए गया हूँ साउथ अफ्रीका, क्योंकि पहले बॉलिंग कर रही है, मैंने उनके सब बॉलर्स रखे हैं। मैंने यानसेन रखा, मार्करम रखा, लिजार्ड विलियम्स रखे, मैंने महाराज, रबाडा, कोएट्जी सब रख लिए, जितने भी बॉलिंग विकल्प है। लिजार्ड विलियम्स इनको लोग शायद टीम में भी ना लें, सीवीसी कर दिया उनको, वीसी डाला है, ईजी चेज है, क्विंटन डिकॉक को कैप्टन किया। लेकिन यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स मेरी टीम में है, इनमें और बवूमा में जो भी खेलेगा आप ले लोगे। अगर आपको रीजा की जगह राजी लेने हैं, राजी वेंडर ड्यूसन, उनको भी ले सकते हो। यहाँ पे अब्दुल शफीक की जगह बाबर भी कर सकते हो, इस केस में मैंने बाबर को नहीं रखा। फुल जो टीम है मेरी ये थोड़ी सी ज़्यादा ही साउथ अफ्रीका फेवर है, साउथ अफ्रीका इजी चेस के लिए गया हूँ। अगर साउथ अफ्रीका को मान लो 150, 170, 200 तक का टारगेट मिला, ये टीम चल सकती है। डीकॉक ओपनिंग पे आकर रन भी लगा सकते हैं एंड विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं। वीसी मेरे लिजार्ड हैं जो कि डिफरेंशियल वाइस कैप्टन बन सकते हैं। तो ये इजी चेस कॉम्बिनेशन के हिसाब से मैंने बनाया है। अब दोस्तों अगर आप टेलीग्राम में नहीं ज्वाइन किए, टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन कर लो, लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ अपनी फाइनल कॉम्पोजिशंस। इसमें रिगार्डलेस ऑफ टॉस आप चल रहे हो, दोनों wicket keeper one of the best wicket keepers हैं।
डीकॉक हो चाहे रिजवान, दोनों को मैंने सीवीसी किया है। यहाँ पे डीकॉक कैप्टन है, वाइस कैप्टन रिजवान है, मैंने इवन क्लासेन को भी रखा है। विकेट कीपर्स बहुत जबरदस्त है, मैंने बल्लेबाजी में सिर्फ बाबर को रखा है और अच्छे खासे बॉलर ऑलराउंडर टीम में रखे हैं। बेसिकली स्मार्ट कीपर्स जो विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकते हैं, बल्ले से पॉइंट दे सकते हैं, उनको सीवीसी किया है, क्लासेन को भी रखा है। अब ये कॉम्बिनेशन देखते हैं, इस पर मैंने क्या किया है, South Africa favourite quality allrounder, मेरे को जो दो उनके बेस्ट ऑलराउंडर्स लगते हैं, इन पर्टिकुलर मेरे फेवरेट मार्को यानसेन, उनको मैंने कैप्टनसी दी है। ये करते हैं स्टार्ट में ओवर, पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां, जो ये ओवर करते हैं उसमें मुझे चाहिए विकेट्स इनसे, तभी मेरे कप्तान है। और ओपनिंग के दोनों खिलाड़ी और साथ में बाबर पाकिस्तान के मैंने मिस कर दिए, ना इमामुल हक है, ना शफीक है, ना मेरे पास बाबर आजम, मुझे विकेटें चाहिए। मार्करम बल्लेबाजी से तो काम आ ही जाएंगे, बॉलिंग कर जाए तो वो एडेड बोनस हो जाएगा। यहाँ पे आप चाहो तो अपनी टीम में और कोई चेंज कर सकते हो। मैंने यानसेन पे गेम खेलते हुए टीम बनाया है। उसके बाद आने वाले रिजवान मैंने रखे हैं। इस केस में अगर आप चाहो आप सऊद शकील को ऐड कर सकते हो, सऊद शकील को अगर आप चाहो ऐड कर सकते हो। लेफ्टी प्लेयर है, माइट एक्चुअली मार्करम बॉल करने आ जाए, उनको पता लगे आउट कर जाए, इसीलिए मैंने उनको नहीं रखा। आपको रखना आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब अब इस पे चलते हैं दोस्तों। ये कोलैप्स कॉम्बिनेशन है, कोलैप्स एंड सेव्ड। इसमें आपको तब ज्यादा यूजेज ध्यान रखना है अगर पाकिस्तान बॉल फर्स्ट कर रही है, ठीक है, अदरवाइज आप इग्नोर भी कर सकते हो। पाकिस्तान बॉल फर्स्ट कर रही है तो आप थोड़ा बेहतर होगा यूज करना, अदरवाइज आप इग्नोर भी कर सकते हो। अब साउथ अफ्रीका पहले बल्लेबाजी कर रही है, लेकिन साउथ अफ्रीका पहले बल्लेबाजी करते हुए बिल्कुल ही खराब स्टार्ट करती है, ठीक है। साउथ अफ्रीका खराब स्टार्ट करती है, आपके लिए डीकॉक आउट है, आपके लिए राजी रीजा दोनों आउट है, जो भी ओपनिंग पे भी है, सब आउट होते हैं, लेकिन उनको बचाता है मिडल ऑर्डर। और अगर वो आउट हो रहे हैं, मैंने स्टार्ट के शाहीन भी रखे हैं, मैंने हसन अली भी रखे हैं जो शुरू में ओवर करते हैं। मिडल ऑर्डर में क्लासेन और मिलर थोड़ा बचा लेते हैं, 20 25 30 रन लगा लेते हैं। बाद में इनके पास बचते हैं मार्को यानसेन जो 50-60 रन आपको दे दे, ठीक है। महाराज जो सेवन डाउन पे आएंगे वो भी थोड़ा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, अदरवाइज यानसेन और महाराज सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग से भी आपको और परफॉर्मेंस दे सकते हैं। मुझे डेथ में भी विकेटें चाहिए हरिस रऊफ से। ये प्रॉपर कॉम्बिनेशन थोड़ा रिस्की है, कोलैप्स कॉम्बिनेशन है, इसमें एक दो चेंज आप जरूर कर लेना। थोड़ा सा मैंने इसमें फेवरिज्म भी किया है, यहाँ पे आप देखोगे अच्छे खासे पाकिस्तान के बॉलर्स रखे हैं, क्योंकि मैं इसमें साउथ अफ्रीका से विकेटें ज़्यादा मांग रहा हूँ कि साउथ अफ्रीका आउट हो, लेकिन यानसेन से मुझे 50-60 का कंट्रीब्यूशन चाहिए। मे बी चेजिंग के टाइम पे जब पाकिस्तान चेज कर रही है एक दो अर्ली विकेट भी ले जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कॉम्बिनेशन फुल ऑन रिस्क है, इसमें आप जरूर चेंज कर सकते हो। Make more sense of it, मतलब कि इसमें अपने हिसाब से और चेंजेस करके लॉजिक पे जा सकते हो। मेरा ओवरऑल कॉम्बिनेशन सारा आपने देख लिया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है चैनल पे आप जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो में आपसे मिलने आऊंगा बहुत अच्छे से, तब तक के लिए ध्यान रखिए।